राजस्थान की कांग्रेस सरकार के मंत्री और विधायक खुलकर मुख्यमंत्री ashok gehlot और उनकी सरकार की सार्वजनिक रूप से आलोचना कर रहे हैं। आलोचना करने वालों में पूर्व उप मुख्यमंत्री sachin pilot खेमे की बगावत के समय cm gehlot का समर्थन करने वाले मंत्रियों व विधायकों की संख्या ज्यादा है। पायलट खेमा फिलहाल शांत है। लंबे समय से प्रदेश के खनन मंत्री प्रमोद जैन भाया पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाते हुए उन्हें मंत्रिमंडल से बर्खास्त करने की मांग कर रहे कांग्रेस के विधायक भरत सिंह ने अब सीएम के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। भरत सिंह पिछले कई दिनों से सीएम की मंगलवार को होने वाली कोटा यात्रा के दौरान विरोध प्रदर्शन करने की बात कह रहे थे, लेकिन अब उन्होंने किसी का नाम लिए बिना कहा, जब मुखिया ही चोर हो तो स्वाभाविक है कि वहां चोर ही बसते होंगे। उन्होंने कहा, मैं सत्य के लिए हमेशा बोलूंगा, चाहे चुनाव नहीं लड़ूं। भरत सिंह कोटा के कुंदनपुर में आयोजित समारोह में बोल रहे थे। प्रदेश की कानून व्यवस्था की चर्चा करते हुए भरत सिंह गृह मंत्री के नाते सीएम पर कई बार निशाना साध चुके हैं। सोमवार को जयपुर में कांग्रेस चुनाव अभियान समिति की बैठक में गहलोत और खेल राज्य मंत्री अशोक चांदना के बीच विवाद हुआ। गहलोत ने चांदना को बूंदी में बिजली विभाग के कार्यालय पर धरना देने को लेकर डांटा। इस पर चांदना ने कहा, मैं मंत्री होकर बिजली का ट्रांसफार्मर नहीं लगवा सकता तो फिर किस काम का मंत्री, वापस ले लो मंत्री पद। मामला बढ़ता देख बैठक में मौजूद विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी ने हस्तक्षेप कर चांदना को शांत करवाया। चांदना ने पिछले साल सीएम के प्रमुख सचिव कुलदीप रांका पर उनके विभाग में दखल देने का आरोप लगाया था। टिकट को लेकर दावेदारों की सूची भी तैयार हो रही है। इसी बीच बाड़मेर जिले की शिव विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस विधायक अमीन खान ने टिकट को लेकर अपना दावा किया है। एक बार फिर अपनी ही पार्टी के जिलाध्यक्ष फतेह खान पर निशाना साधा। सार्वजनिक कार्यक्रम में आए लोगों से उन्होंने कहा कि मैंने अपने क्षेत्र में विकास कार्य किए हैं, लेकिन जनता मुख्यमंत्री ashok gehlot के पास जाकर फतेह खान को टिकट देने के लिए कहती है। खान ने लोगों को चुनौती देते हुए कहा कि अगर मेरे अलावा कोई और मुसलमान यहां से जीत गया तो मैं एक लाख रुपए देने को तैयार हूं। उन्होंने यहां तक दावा किया कि उनके अलावा यदि किसी और को टिकट मिला तो उसे चालीस हजार वोटों से हारना पड़ेगा। कार्यक्रम में मौजूद लोगों से अमीन खान ने कहा कि मेरे कहने का मतलब है कि आप लोग संयम रखें, मैंने किसी से अपने लिए सिफारिश करने को नहीं कहा है। टिकट देने का काम सीएम का है, वो जानते हैं कि देना है या नहीं, देना है तो दे देंगी वरना मना कर देंगे। लेकिन बाड़मेर से पचास लोग कूद कर क्यों गए थे? क्या आप लोग मुसलमानों को आपस में लड़ाना चाहते हो या मुसलमान में विवाद पैदा करने की नीयत है?
यदि ऐसा हुआ तो कोई जाट या मेघवाल यहां से विधायक बन जाएगा। आप उन्हें सपने मत दिखाओ, साफ कहो कि हम तुम्हें हरा देंगे। कांग्रेस विधायक ने कहा कि राज्य में गरीबों के लिए जो काम हुए हैं वो हिंदुस्तान की किसी पार्टी ने नहीं किए। बीजेपी का राजस्थान में राज था, आज भी केंद्र में बीजेपी की सरकार है, उनकी तरफ से आप लोगों को क्या फायदा मिला? कांग्रेस और बीजेपी के काम की तुलना करो। अगर लगे कि कांग्रेस ने कम काम किया है तो बीजेपी को वोट दे देना। अगर कांग्रेस का काम बीजेपी से ज्यादा है तो पार्टी को मजबूत करो। इससे पहले विधायक रामनारायण मीणा ने मीडिया से कहा था कि यह सच है, कुछ मंत्री भ्रष्टाचार में डूबे हुए हैं। अब यह मुख्यमंत्री की कमजोरी या मजबूरी है कि वे ऐसे मंत्रियों को नहीं हटा पा रहे हैं। लाल डायरी और महिला अत्याचार के मामले में सरकार को घेरने पर राजेंद्र गुढ़ा को मंत्रिमंडल से बर्खास्त किया जा चुका है। विधायक दिव्या मदेरणा पिछले चार साल से विभिन्न मुद्दों पर सरकार पर निशाना साधती रही हैं।